तो हेलो फ्रेंड, गुड इवनिंग। कैसे आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी ज़ोर शोरों से चल रही होगी, आप चीज़ों को याद कर रहे होंगे। तो अभी तक हम उत्तराखंड की संस्कृति में थोड़ा सा बोरिंग सी चीज़ें पढ़ रहे थे। हमने क्या पढ़ा? लगातार हमने पढ़ लिया, लोकोक्ति पढ़ा, लोकोक्ति में गढ़वाली, कुमाऊनी पढ़ा, लगभग रटने का सामान था, रटने <laughs> सॉरी रटने की चीज़ें थी, वो हमने पढ़ने की कोशिश करी। आफ्टर दैट उसके बाद हमने शब्दावली पढ़ी, शब्दावली भी लगभग लगभग कहीं ना कहीं रटने की चीज़ें थी। उसके बाद हमने रिश्ते नाते पढ़े या रिश्तेदारी पढ़ी, तो रिश्तेदारी भी गढ़वाली, कुमाऊनी कहीं ना कहीं रटने की चीज़ें थी, समझने का कुछ ज़्यादा लॉजिक था नहीं। अपनी तरीके से बेस्ट एंड बेस्ट मैंने समझाने का ट्राई किया है, फिर भी कुछ चीज़ें उसमें रटने की थी, वो आपने देखा भी होगा। आज हम उत्तराखंड की संस्कृति को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और दो चार दिन थोड़ा समझने की चीज़ें पढ़ेंगे। होगा उत्तराखंड की संस्कृति, टॉपिक उत्तराखंड का कल्चर ही है, सीखना उत्तराखंड का ही कल्चर है, बट थोड़ा सा समझने का चीज़ है, थोड़ा मैं समझाने की कोशिश भी करूंगा चीज़ों को और याद करवाने की कोशिश भी करूंगा चीज़ों को, वो है ठीक है। और पढ़ते हैं आगे उत्तराखंड का कल्चर का एक और टॉपिक आज तक आप रट रहे थे, कुछ दिन तो चीज़ों को समझते हैं, आफ्टर दैट फिर जो रटने वाली चीज़ होगी मैं वो भी आपको करवा दूंगा, छोड़ेंगे कुछ नहीं। उत्तराखंड का कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है और परसों भी पीपीडीओ के पेपर में यहाँ से क्वेश्चन आया था। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए शुरू करते हैं उत्तराखंड के त्यौहार। जैसे कि आप बोर्ड पे देख पा रहे होंगे उत्तराखंड के त्यौहार हेडिंग डली हुई है और परसों भी यहाँ से पेपर में क्वेश्चन आ रखा था, बीपीडीओ का पेपर आपने दिया होगा औलगिया करके कि निम्न में से औलगिया त्योहार किस त्योहार को कहा जाता है, ठीक है। तो ये वही टॉपिक है, इसको करने की कोशिश करते हैं। अब देखो त्योहार है, पहली बात तो त्योहार हिंदी में शुद्ध वर्तनी में भी पूछा जाता है, कैसे लिखते हैं, तो शुद्ध वर्तनी में ईओ के पेपर में आया था त्योहार लिखना अगर आपको नहीं आता है तो त्योहार शुद्ध वर्तनी में ऐसा लिखते हैं, इसमें दो मात्राएं नहीं आती है, सिंगल मात्रा इसमें आती है। दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या होगी मेरे फ्रेंड, दूसरी चीज मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि बहुत सारे त्योहार ऐसे हैं जो पूरे देश में मनाए जाएंगे, जैसे होली है, दिवाली है, राखी का त्योहार है, ये तो हर एक पूरे देश के, हर देश के हर एक कोने में मनाए जा रहे हैं ना, तो ये उत्तराखंड में भी मनाए जाते हैं, तो इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते। क्वेश्चन किस में आएंगे, कुछ ऐसे त्योहार जो पर्टिकुलरली उत्तराखंड में मनाए जाते हैं और जगह नहीं मनाए जाते, तो वहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन के आएगा। उन फैक्ट को आपको ज़्यादा अच्छे से, ज़्यादा ध्यान से याद करना है। फिर भी देखो क्या है, पहला त्योहार है दीपावली। दीपावली के बारे में सबको पता है, इसको क्यों लिखा है भाई ये तो हम सबको पता है। तो इसमें उत्तराखंड में हमारे पास क्या क्वेश्चन आ सकता है, पहला पॉइंट इसमें ये लिख लेंगे, इस त्योहार में उत्तराखंड में भेला खेला जाता है, भेला खेला जाता है।
मेनली कोई जौनसार क्षेत्र का भाई बहन होगा तो वो बताएगा भेला त्योहार के बारे में। मेनली जौनसारी क्षेत्र में भेला खेला जाता है, लकड़ियों पे आग की मसाले जलाई जाती है, उस टाइप से गेम वो खेलते हैं। होली के दिन, सॉरी, दीपावली के दिन खुशहाली के रूप में वो उस त्योहार को सेलिब्रेट करते हैं। तो कोई जौनसारी क्षेत्र का होगा या भेला वो लोग खेलते होंगे तो वो ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएगा, कमेंट में या मैसेज में कर सकते हैं, या कोई फोटोज वगैरह होगी भेला खेलते समय तो भेज देना मुझे कि सर भेला ऐसा खेला जाता है, ठीक है। तो ये होता है। तो क्वेश्चन आएगा भाई उत्तराखंड में भेला किस त्योहार में खेला जाता है, आपको तो पेपर निकालना है, क्वेश्चन का फॉर्मेट ऐसा आएगा, तो आप क्या बोलोगे, भेला खेला जाता है दीपावली में। एंड सेकंड फैक्ट, दो ही फैक्ट इसमें, उत्तराखंड में इस त्योहार के दिन दीपावली के दिन क्या मनाए बनाए जाते हैं, ऐपण चित्र बनाए जाते हैं। ये भी मैंने आपको पहले भी पढ़ा रखा है, ऐपण चित्र बनाए जाते हैं। मैं आपको ये पहले भी पढ़ा चुका हूं ऐपण कला के बारे में, जिस दिन मैंने तुम्हें उत्तराखंड का कल्चर में चित्रकला पढ़ाई होगी कि त्योहारों के दिन हम दीवारों पे, घर के आंगन पे ऐपण बनाते हैं। खासकर दीपावली के दिन अभी भी तुमने देखा होगा बहुत सारे भाई बहन दीपावली के दिन रंगोली बनाते हैं। और आजकल तो आर्टिफिशियल वो आते हैं रंगोली टाइप के, पोस्टर टाइप का रहता है, वो आराम से उनको फाड़ो, आराम से चिपक जाते हैं वॉल पे भी और आंगन पे भी, फ्लोर पे भी, फर्श पे भी, है ना। दीपावली के दिन हम घर को सजाते हुए जाते हैं, तो पहले के ज़माने से सजाते हुए आ रहे हैं, जिसको बोलते हैं ऐपण कला, ठीक है। बाकी ऐपण के बारे में मैं तुम्हें पढ़ा पहले भी बताया था, जिनका रिवीजन हो जाएगा, जिनको नहीं पता वो लिख लीजिएगा। दो चीज़ों से बनाया जाता है, एक बनाया जाता है गेरू से और दूसरा किससे बनाया जाता है, बिस्वार से बनाया जाता है। चीज़ों को बार बार लिखोगे तो चीज़ें याद हो जाएंगी। गेरू क्या है, एक प्रकार की लाल मिट्टी है। गेरू क्या है, एक प्रकार की लाल मिट्टी होती है। एंड बिस्वार क्या होता है, तो बिस्वार होता है आपका चावल का आटा, चावल का आटा या चावल के आटे का घोल होता है बिस्वार। ये मैं आपको पढ़ाया भी चुका था। और यहीं पे एक्स्ट्रा फैक्ट आपको पता भी होगा, ऐपण गर्ल ऑफ उत्तराखंड, ऐपण गर्ल ऑफ उत्तराखंड ये किसको कहा जाता है, तो ये कहा जाता है मीनाक्षी खाती जी को। ऐपण गर्ल ऑफ उत्तराखंड किसको कहा जाता है, तो ऐपण गर्ल ऑफ उत्तराखंड कहा जाता है मीनाक्षी खाती जी को। ये बस रिवाइज हो गया आपका, ये हमने पहले भी पढ़ा था। यहाँ से क्या क्वेश्चन आएगा कि भेला कब खेला जाता है या किस त्योहार में खेला जाता है, तो आप क्या बोलोगे, दीपावली के दिन। या क्वेश्चन ऐसा बन सकता है कि निम्न में से कब ऐपण बनाए जाते हैं, तो वो मैंने आपके सामने लिख दिया है, तो आप उसको भी याद कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे पढ़ते हैं क्या क्या चीज़ें होती है और क्या क्या चीज़ें नहीं होती है, उन चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। तो आगे बढ़ेंगे दोस्त, यहाँ पे लिखा है घी संक्रांति। अगर आपने बीपीडीओ का पेपर दिया होगा तो बीपीडीओ के पेपर में भी यह क्वेश्चन आया था, और यहाँ से एक ही पॉइंट आपके पास बनेगा, इस त्योहार को या इस त्योहार को किस नाम से जाना जाता है, इस त्योहार का दूसरा नाम क्या, औलगिया।
ओलगिया नाम से भी जाना जाता है। इस त्योहार को ओलगिया नाम से भी जाना जाता है। इस त्योहार को ओलगिया नाम से भी जाना जाता है। ये वाला फैक्ट आपको याद रखना है, कौन सा ओलगिया त्योहार के नाम से भी इसको जाना जाता है, ये पॉइंट आपको याद करना है। ये बीपीडीओ के पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन बना था। अब दूसरा क्या है, इसको हम याद कैसे करेंगे? पहाड़ों में घी संक्रांति मनाते हैं और हमारे गांव मोहल्ले में तो ऐसी अफवाहें बोल सकते हैं, ये कहानियां कथाएं प्रचलित हैं कि घी संक्रांति के दिन घी नहीं खाता ना तो एक प्रकार का कीड़ा होता है, घोंघा टाइप का एक कीड़ा होता है, घिनौना टाइप का, वो कीड़ा बन जाता है वो, ऐसा बोलते थे। ठीक है, जब हम गांव में रहते थे, जब भी घी संक्रांति होती थी तो मेरी माँ ना हमको भर भर के घी खिलाती थी उस दिन, और दिन भले घी मिले ना मिले खाने के लिए, और दिन भले घी मिले ना मिले खाने के लिए, मगर जब घी संक्रांति का त्योहार होता था तो माता जी उस दिन हम सब भाई बहनों को घी खिलाती कि भाई आज तो घी खाना जरूरी है, बोलते घी संक्रांति के दिन घी खाना है, वरना एक कीड़ा होता है उसे घेंगा बोलते कि घोंगा, मुझे याद भी नहीं आ रहा, बोलते कि वो बन जाता है वो जो घी नहीं खाता, है ना। तो थोड़ा वैसी बातें होगी, मगर घी संक्रांति सेलिब्रेट करते हैं गांव में, इस दिन घी खाना जरूरी होता है, ध्यान रखना। तो ये वाला पॉइंट तो लिखाना नहीं है ना, घी संक्रांति के दिन घी खाना जरूरी होता है, परंतु ध्यान रखना औलगिया के बारे में पूछ लिया जाएगा तो घी खाना इस, इस त्योहार के दिन घी खाना क्या माना जाता है, शुभ माना जाता है, घी खाना शुभ माना जाता। समझ में आई पॉइंट? क्वेश्चन आएगा घी खाना शुभ माना जाता है, और घी संक्रांति ऑप्शन में तो कोई भी कर देगा, मगर घी संक्रांति ऑप्शन में नहीं देगा, ऑप्शन में देगा औलगिया। निम्न में से किस त्योहार के दिन घी खाना शुभ माना जाता है, तो किस त्योहार के दिन? औलगिया, क्योंकि औलगिया बेसिकली क्या है, घी संक्रांति है। यह त्योहार की उत्पत्ति कहां से हुई, इस त्योहार की उत्पत्ति कहां से मानी जाती है, तो कहते हैं एक प्रथा थी जिस प्रथा का नाम था औलग प्रथा। एक प्रथा थी जिस प्रथा का नाम था औलग प्रथा। ये औलग प्रथा क्या है, चंद वंश के शासनकाल से चल रही है। चंद वंश के शासनकाल में राजा को भेंट देने की प्रथा, राजा को भेंट देने की प्रथा, ये कहलाती थी औलग प्रथा। तो कभी इस औलगिया से ऐसा क्वेश्चन बन जाएगा, औलग प्रथा क्या है, तो औलग प्रथा कुमाऊं की प्रथा थी बोला, और इसमें चंद वंश के शासनकाल में राजा के दरबार में भेंट पहुंचाई जाती थी, जो भी खाना पीना होता था वो पहुंचाया जाता था। नहीं, कुछ ना कुछ घी संक्रांति के दिन कोई दूध, कोई घी, कोई पैसा, कोई अनाज, जो भी उस टाइम का रहता होगा भेंट, वो देते थे। तो ऐसा क्वेश्चन बन सकता है भाई कि औलक प्रथा क्या है, तो औलक प्रथा मैंने तुम्हें औलगिया से याद करवा दिया है, अगर आप याद कर सकते हैं तो आप अच्छी बात है, नहीं करेंगे याद तो भाई आपके लिए नुकसानदायक होगा। ठीक है, नेक्स्ट, यह त्योहार स्पेशल टाइम पे मनाया जाता है, और जब ये स्पेशल त्योहार टाइम पे मनाया जाता है तो क्वेश्चन आएगा भाई घी संक्रांति नामक त्योहार कब मनाया जाता है, तो अगला फैक्ट इसमें याद कर सकते हैं, वो मनाया जाता है सितंबर में।
अब मैंने तो भाई इंग्लिश में लिख दिया सितंबर, तो आज की वीडियो का कमेंट करके आपने बताना है कि सितंबर को क्या बोलते हैं हम हिंदी में। एक दिन मैंने तुम्हें हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करी थी कि चैत, बैसाख, सोड़, आषाढ़ <clears throat> इनको याद कर लो। कुछ बच्चों ने कमेंट करके लिखे भी थे, कुछ ने नोट करके भी अपनी कॉपियों में लिखे होंगे जो कहना मानते होंगे। तो आज मैंने उल्टा कर दिया। अब आप सितंबर को बताओ, सितंबर को कौन सा त्योहार कहते हैं, कौन सा मंथ कहते हैं, ठीक है, हिंदी में बताना आपने। नेक्स्ट आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं हम, और आगे आपके बोर्ड पे दिख रहा होगा, आपको दिख रखा है मकर संक्रांति। मकर संक्रांति के बारे में हमको क्या पढ़ना पड़ेगा वो समझने की कोशिश करते हैं। आप बहुत अच्छे से समझिएगा इन त्योहारों को। जैसे कि अभी आपने पढ़ा घी संक्रांति, और घी संक्रांति के लिए आपने याद कर दिया और पेपर में भी आ गया कि sir Ghee Sankranti also known as Olgiya, तो ऐसी Makar Sankranti also known as Ghughutiya. Shortcut में लिख रहा हूं तो क्वेश्चन आएगा ऑलगिया किसे कहा जाता है, तो ऑलगिया तो घी संक्रांति के लिए कहा जाता है। ऑलगिया किसे कहा जाता है? ऑलगिया कहा जाता है घी संक्रांति को। और अगर बोलेंगे घुघुतिया किसे कहा जाता है, तो घुघुतिया कहा जाता है मकर संक्रांति को। मकर संक्रांति को किस नाम से जाना जाता है? घुघुतिया नाम से। बेसिकली घुघुतिया होता क्या है? बेसिकली घुघुतिया क्या होता है? तो घुघुतिया होता है इस दिन आटे के मीठे टेढ़े मेढ़े खिलौने बनाए जाते हैं। टेढ़े मेढ़े खिलौने बनाए जाते हैं। क्या किया जाता है? बनाए जाते, टेढ़े मेढ़े खिलौने बनाए जाते हैं। और आजकल तुमने देखा होगा कोई त्योहार आता है तो घर में बहनें बनाती हैं, वो मीठे मीठे होते हैं, ठीक है। आटे की छोटी छोटी गोली करी, टेढ़े मेढ़े कुछ भी खिलौने बनाए और तेल में उनको तल दिया, ठीक है। तो उनके लिए एक और शब्द का प्रयोग किया जाता है वर्तमान में, गुलगुले। वर्तमान में उनके लिए क्या शब्द का प्रयोग किया जाता है? गुलगुले। और जो ये टेढ़े मेढ़े आटे के खिलौने होते हैं, बेसिकली इन्हीं खिलौने के लिए हम क्या बोलते हैं? घुघुतिया। तभी तो इस त्योहार का नाम क्या पड़ गया? घुघुतिया पड़ गया। वर्तमान में जो गुलगुले है ना, इन्हीं को पहले जमाने में क्या बोलते थे? घुघुतिया। भाई नहीं आए समझ में? मकर संक्रांति के दिन लेडीज लोग क्या करती ना, आटे के गोली गोली बना के, जैसे रोटी के लिए बनाते, रोटी के लिए तो गोल गोल गोली बना दी, तो ऐसे कोई लंबी कोई टेढ़ी कुछ आकृति, कोई चिड़िया के जैसे, कोई कुछ जैसे, कोई कुछ छोटे मोटे टेढ़े टेढ़े बना दिए, जैसे जैसे भी बन रहा है। और उनको मीठे चीनी के घोल में मिला के तेल में तल दो तो बन जाएगी ना गुलगुले टाइप के, गोल गोल टाइप के बन जाएंगे। और उसके बाद उन गुलगुलों को या उन मीठे के जो टेढ़े मेढ़े खिलौने बनाए जाते आटे के, उनके लिए क्या बोला जाता है? घुघुतिया। और तब इस त्योहार का नाम ही क्या पड़ गया? घुघुतिया। बेसिकली घुघुतिया है क्या? बेसिकली घुघुतिया आटे के बनने वाले मीठे मीठे खिलौने हैं। घुघुतिया क्या है? आटे के बनने वाले टेढ़े मेढ़े मीठे मीठे खिलौने हैं।
ध्यान रखना, मकर संक्रांति के दिन आटे से मीठे मीठे जो खिलौने बनाए जाते हैं उनको क्या कहा जाता है? उनको बोला जाता है घुघुतिया। अब वो मीठे मीठे खिलौने लोग क्या करते हैं, बच्चों को देते थे। तो पहले के जमाने में जो छोटे मोटे बच्चे होते थे, बच्चे सुई धागा पिरो पिरो के, सुई धागा पिरो पिरो के, सुई धागा पिरो पिरो के उनको गले में एक माला टांग देते थे, अतः उनको खाते रहते थे। पहले के जमाने में तो यार बच्चे इसी से, आजकल के जमाने के बच्चे तो तुम्हारे घर में छोटे छोटे होंगे, तुम्हारे भांजे भतीजे, वो पबजी फ्री फायर ऐसा खेल ले कि क्या बताना। हमारी केडी कम है, उनकी केडी ज्यादा देखने के लिए मिल रही है, है कि नहीं है? कई चीज ऐसा है कि समझ में नहीं आता, उनको पता होता कि ये क्या करना है, कैसे एडिट करना है, कैसे नहीं करना है। मगर पहले के जमाने में तो किससे खेलते थे? तार से खेलते थे, टायर से खेलते थे, बंदर भगाते भगाते, चिड़िया भगाते भगाते आपस में यही खेलते थे, उन खेल यही होते थे। तो वो जो मीठे मीठे गुलगुले होते उनको रस्से में बांध के धागे में पिरो पिरो के और गले में टांग दो और खाते रहो। और फिर जब वो छक हो जाते थे, जी भर जाता था, तो उनको तोड़ तोड़ के और कौवों को खिलाते थे, तोड़ तोड़ के चिड़ियों को खिलाते थे। अपने मीठे गुलगुला तोड़ा और फेंका चिड़िया में, तो चिड़िया खाने के लिए आती थी उनके पास। अब मेनली चिड़िया में किसका नाम आता? कौवे में। तो वो जो मीठे गुलगुले होते हैं ना, जो मीठे घुघुतिया, घुघुतिया तो समझ में आ गया ना क्या है, मीठे खिलौने हैं किसके? आटे के घुघुतिया। और ये घुघुतिया किसको दिए जाते थे? बच्चों को। और फिर इस त्योहार में फिर बच्चे इन घुघुतियों को, बच्चे इन घुघुतियों को कौवों को खिलाते थे, कौवों को खिलाते थे। ठीक है, किसको खिलाते थे? कौवों को खिलाते थे। इसीलिए कौवों को खिलाते थे, इसीलिए इस त्योहार को, इसीलिए इस त्योहार को काले कौवे का त्योहार भी कहा जाता है। इसीलिए इस त्योहार को काले कौवे का त्योहार भी कहा जाता है, कहा जाता है। ये पॉइंट ध्यान में रखना। अगर क्वेश्चन आएगा काले कौवे का त्योहार किसे कहा जाता है, तो काले कौवे का त्योहार किसे कहा जाता है, आप क्या बोलोगे? मकर संक्रांति को ही काले कौवे का त्योहार कहा जाता है। क्वेश्चन आएगा घुघुतिया त्योहार किसे कहा जाता है, तो घुघुतिया भी मकर संक्रांति को कहा जाता है। बट बेसिकली घुघुतिया है क्या, वो आप समझदार हैं और आप समझ गए होंगे, मुझे उम्मीद है। तो घुघुतिया बेसिकली आटे के बनने वाले खिलौने हैं। अब आपकी समझ में आ गई है, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा और आप समझदार भी हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला त्योहार क्या है? फूल संक्रांति। फूल संक्रांति नॉर्मल है। फूल संक्रांति के दिन छोटे छोटे बच्चे, फूल संक्रांति के दिन छोटे छोटे बच्चे टोकरियों में, पन्नियों में, पन्नी के जो थैले होते हैं, थैलों में जगह जगह से गांव गांव से, क्यारी क्यारियों से घूम घूम के लोगों के घरों घरों से फूल तोड़ के लाते हैं, अपनी टोकरी में फूल जमा कर देते हैं और फिर इन फूलों की टोकरियों से लेके वो दिन भर लोगों की देली में रखते हैं। देली समझते हो? आंगन के चौखट में रखते हैं। नहीं समझते हो? जहां से घर के अंदर का एंट्री होता है। आजकल तो घरों में मेन गेट होता है, मगर गांव में मेन गेट का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है। गांव में तो एक दरवाजा ही होता है जिससे कमरे के अंदर घुसते हैं, उसको हम बोलते हैं देली। जहां से हम कमरे के अंदर घुसते हैं, जो दरवाजा जहां पे लगता है उसको हम लोग बोलते हैं देली। तो देली में कुछ फूल रख देते हैं और जो भी बच्चा हमारी देली में फूल रखने आता है ना, तो हम उसको अपनी तरफ से कुछ खिलाते पिलाते हैं, कुछ दान दक्षिणा देते उसे, उसी को बोलते हैं फूलदेई का त्योहार। इसमें क्या होगा, गांव के बच्चे टोकरियां, थैले, पन्नी लेके गांव-गांव में घूमेंगे और गांव-गांव में घूम के फूल ही फूल तोड़ के लाएंगे। फिर लोगों के घरों में जाएंगे और उनके घरों के देली में फूल रखेंगे। और कोई हम सुबह सुबह कोई प्यारा सा क्यूट सा बच्चा हमारे घर में फूल लेके आएगा तो हम उसे कुछ खिलाएंगे पिलाएंगे नहीं, खिलाएंगे पिलाएंगे। तो पहले के जमाने में वही होता था। इसी त्योहार को क्या बोला जाता था? फूल संक्रांति। तो क्वेश्चन आएगा, फूल संक्रांति को ही और किस नाम से जाना जाता है? फूलदेही के नाम से जाना जाता है। इसी फूल संक्रांति त्योहार को और क्या कहते हैं? फूल संक्रांति त्योहार को और क्या कहते हैं? फूलदेही का त्योहार कहते हैं। बेसिक सी बातें हैं। एंड द नेक्स्ट वन, यह त्योहार बसंतोगमन, बसंतो आगमन में मनाया जाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है। तो ऐसा क्वेश्चन तो नहीं बन पाएगा मेरे दोस्त आपके पास कि फूल संक्रांति को फूलदेही कहते हैं, कोई भी कर देगा, तुक्का लगा देगा। बट ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि निम्न में से कौन सा त्योहार है जो बसंत के आगमन पर मनाया जाता है। तो बसंत ऋतु होती है ना हमारी, तो बसंत ऋतु के आगमन पर मनाया जाता है फूलदेही का त्योहार। ये वाला पॉइंट, ये वाला फैक्ट आपको याद करके रखना है, ठीक है। नेक्स्ट वन, हरेला। तो क्वेश्चन आएगा हरेला क्या है? तो भाई हरेला का पर्व एक प्रकार का हमारा उत्तराखंड में त्योहार है। ये क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है, हरेला क्या है? तो हरेला एक प्रकार का त्योहार है। ये वाला फैक्ट भी आपको याद रखना, हरेला एक प्रकार का त्योहार है भाई। अब इस हरेला त्योहार में क्या होता है? पहला पॉइंट तो ये हो जाएगा, यह श्रवण मास में मनाया जाता है। सोनू में ना, श्रवण मास में मनाया जाता है। याद रखिएगा, आजकल जो कथन वाले क्वेश्चन आते हैं ना, वो कथन वाले क्वेश्चन फंसाएंगे कि निम्न में से कौन सा त्योहार ऐसा है जो श्रवण मास में मनाया जाता है। तो श्रवण मास में यही त्योहार मनाया जाता है। ये वाला पॉइंट आप ध्यान करके रख सकते हैं। कौन सा? हरेला। हरेला कहीं ना कहीं त्योहार हरियाली से है। और सोनू में ना बोलते जुलाई अगस्त वाला टाइम पे जब बरसात गिरती है, जब बरसात होती है, अब बरसात के टाइम पे हरियाली हरियाली होती है कि नहीं होती है, तो हरेला त्योहार वही है। बेसिकली इस हरेला त्योहार में क्या होता है, घर के अंदर लेडीज लोग, महिलाएं लोग घर के अंदर एक पात्र में पतीला उतीला कुछ ले लिया, बर्तन वर्तन लेते हैं और इस बर्तन में मिट्टी डाल देते हैं, मिट्टी भर देते हैं और इस मिट्टी के ऊपर अनाज को, दाने को उगाते हैं। धान, चावल, मेनली जो जू जो जू को उन मिट्टी में रख दिया, हल्का हल्का पानी नमी करके रख दिया तो उनमें छोटे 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 अंकुरित हो जाते हैं। नॉर्मल कोई भी धान हम मिट्टी में तो उगाते हैं खेत में, तो खेत में नहीं उगाना, किसी बर्तन में मिट्टी भर दो, कमरे के अंदर रख दो, मिट्टी भर के कमरे के अंदर रख दो और उसमें कुछ बीज वगैरह बो दो। और उसमें जब हम कुछ बीज वगैरह बो देंगे तो तीन चार पाँच छः दिन बाद उन पे अंकुरित आ जाते हैं, जिन्हें हम गढ़वाल में टूसा कहते हैं, उन पे टूसा आ जाते हैं। और जब उन पे अंकुर आ जाते हैं, छोटे छोटे अंकुर आ जाते हैं, तो बाद में उनको काट के अब भगवान जी को चढ़ाया जाता है, बाद में उनको काट के भगवान जी को चढ़ाया जाता है। तो कहीं ना कहीं हरियाली, कहीं ना कहीं पर्यावरण से संबंधित ये एक पर्व या त्योहार होता है जो श्रवण महीने में या श्रवण में ना मनाया जाता है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, इसमें घर के अंदर एक पात्र में, घर के अंदर एक पात्र में मिट्टी भरकर अनाज के दानों को उगाया जाता है। समझ गए आप, उगाया जाता है। आफ्टर दैट जब वो अंकुरित हो जाते हैं, आफ्टर दैट अंकुरित होने पर, अंकुरित होने पर भगवान जी को चढ़ाया जाता है। यही पूजा होती है, भगवान जी को चढ़ाया जाता है पूजा करके। ठीक है, तो क्वेश्चन आएगा, निम्न में से अंकुरित बीज या निम्न में से अंकुरित पौधे भगवान जी को किस त्योहार में चढ़ाए जाते हैं? तो आप ये नहीं कह सकते कि सर जी हमें तो नहीं पढ़ाया है। अब आप ये नहीं कह सकते सर जी हमें नहीं पढ़ाया है, आपको हमने ये पढ़ा लिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या क्वेश्चन आता है। खतड़ुआ, खतड़ुआ त्योहार में तो मैं हिस्ट्री पढ़ाते पढ़ाते ना जाने कितनी बार पढ़ा चुका हूं ऑलरेडी, अब आपको याद हो गया होगा भाई। जो मेरे पुराने बच्चे, बोलो दिमाग में बोलो कब मनाया जाता है खतड़ुआ त्योहार? खतड़ुआ त्योहार मनाया जाता है बेसिकली, खतड़ुआ त्योहार मनाया जाता है बेसिकली सेवनटीन ऑफ सितंबर को, सत्रह सितंबर को। और सत्रह सितंबर को ही आपके मोदी जी का बर्थडे भी आता है। सत्रह सितंबर को हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी का भी बर्थडे आता है। ठीक है, मोदी जी पे एक मीम्स आजकल वायरल हो रहा था, आजकल लक्षद्वीप और मालदीव का मुद्दा चल रहा ना, तो बोलते कि बिना तैराकी सीखे हुए लक्षद्वीप को डुबाने का घमंड है, सॉरी मालदीव को डुबाने का घमंड है ना। तो मालदीव की फ्लाइट व्लाइट कैंसिल कर दी थी टूरिस्ट वगैरह ने, कुछ कंट्रोवर्सी हो गई थी, उनके नेताओं ने कुछ बोल दिया था मोदी जी को, है ना। सेवनटीन ऑफ सितंबर को ही जागर संरक्षण डे मनाया जाता है, ये पढ़ाया था आपको। उत्तराखंड में जागर संरक्षण डे कब मनाया जाता है? सेवनटीन ऑफ सितंबर को मनाया जाता है। और uksssc, ये भी कब बना था? तो ये भी 17 ऑफ सितंबर 2014 को बना था, ठीक है। ये प्रीतम भरतवाण के बर्थडे पे मनाया जाता है जागर संरक्षण डे। और 17 सितंबर को ही बहुत बार पढ़ाया है, अठारह सौ सत्तावन में क्रांतिकारियों ने, क्रांतिकारी का नाम क्या है? काले खान ने, काले खान ने हल्द्वानी पर क्या किया था? हल्द्वानी पर कब्जा कर लिया था। तो मैं तुम्हें बहुत बार ये पढ़ा चुका हूं, अगर तुमको ये पहली बार में याद हो गया था तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, और जिसको याद नहीं था तुम दोबारा लिख लो। सत्रह सितंबर को ही जागर संरक्षण डे मनाया जाता प्रीतम भरतवाण जी की याद में। यूके ट्रिपल एस भी सत्रह सितंबर 2014 को बना था, जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं। और सत्रह सितंबर अठारह सौ सत्तावन को काले खां ने हल्द्वानी पर कब्जा कर लिया था। और सत्रह सितंबर को एक खतड़ुआ त्योहार मनाया जाता है। मगर मैं ये नहीं बताऊंगा क्यों मनाया जाता भाई, खतर सिंह मार दिया था ना जब लड़ाई चल रही थी लक्ष्मी चंद और मानसा की, तो मानसा का सेनापति खतर सिंह मार दिया था उन्होंने, इसलिए कुमाऊं में खतड़ुआ त्योहार मनाया जाता था। ये बात आपको बहुत बार मैं पढ़ा चुका हूं, ठीक है। अब इस त्योहार की एक इंपॉर्टेंस ही क्या है? इसी त्योहार में, इसी त्योहार में, इसी त्योहार में पशुओं की, इसी त्योहार में पशुओं की रक्षा की कामना की जाती है। इसी त्योहार में पशुओं की रक्षा की कामना की जाती है। हमारे पशु को बीमारी ना लगे, हमारे पशुओं को बाघ वगैरह कुछ खाए ना। जंगलों में जब हम गाय चराते तो बाघ वगैरह भी आक्रमण करता है, गाय चराते चराते कई बार बाघ बकरी लेके भाग जाता है, कई बार बाघ गाय लेके भाग जाता है, क्योंकि हमारा गांव तो प्रॉपरली कॉर्बेट नेशनल पार्क के अंदर आता है। इसलिए हमारे गाँव में अगर गाय को बकरी को बाघ मारता है तो हमें तीस हज़ार रुपये भी मिलते हैं सरकार की तरफ से। कॉर्बेट नेशनल पार्क में आप एप्लीकेशन डालते हैं कि भाई बाघों ने हमारी गाय को मार दिया, अब बाघ को तो हम कुछ कर नहीं सकते हैं, तो सरकार उसके बदले हमें तीस हज़ार रुपये देती है कि तीस हज़ार रुपये पकड़ और मुंह बंद रख। <laughs> ठीक है। तो इसी त्योहार में कुमाऊं में खतड़ुआ त्योहार में पशुओं की रक्षा की कामना भी की जाती है, इसीलिए पशुओं की रक्षा की कामना की जाती है तो खतड़ुआ त्योहार को गाय का त्योहार भी कहते हैं। जैसे इससे पहले पढ़ाया था ना काले कौवे का त्योहार, तो गाय का त्योहार किसे कहते हैं? तो गाय का त्योहार कहते हैं किसको भाई? खतड़ुआ त्योहार को कहते हैं। और गाय का त्योहार कई बार तुम्हें ऐसा प्रॉपर लिखा नहीं मिलेगा, लैंग्वेज चेंज हो जाएगी, इसके लिए ऐसा भी लिखा था गे त्यार, गे त्यार है ना, या ऐसा भी लिखा था गौ त्यार, ठीक है। तो गे त्यार गौ त्यार क्या है? गे बोले तो गाय, गो बोले तो गाय, है ना। त्यार शब्द त्योहार के लिए यूज कर रहे हैं कुमाऊनी में, थोड़ा बहुत जल्दीबाजी में करे तो उसका प्रोनाउंस थोड़ा चेंज हो गया। तो खतड़ुआ त्योहार के बारे में भी आपको बेसिक सी बातें बता दी जो आपको पहले से ही पता थी, एक्स्ट्रा फैक्ट भी बता दिए हैं। और खतड़ुआ त्योहार को ही गायों का त्योहार या गे त्योहार के नाम से भी जाना जाता है, और इस त्योहार में पशुओं की रक्षा की कामना की जाती है।
आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने पर आपको क्या देखने के लिए मिलेगा? चैतौल। चैतौल भी अपने आप में यार काफी इंपॉर्टेंट त्योहार है। और इस इंपॉर्टेंट त्योहार में क्या होता है, इस इंपॉर्टेंट त्योहार में क्या चीज़ हमको याद करनी है वो देखते हैं। हाँ, चैतौल त्योहार, पहली बात क्वेश्चन आएगा, चैतौल त्योहार मनाया कहाँ जाता है भाई? तो चैतौल त्योहार मनाया जाता है पिथौरागढ़ में। पर्टिकुलरली जगह है भाई, अभी तक तो ऐसा कोई जगह नहीं पड़ा हमने, नॉर्मली गढ़वाले तो कुमाऊं में, बट इसमें तो पर्टिकुलर जगह है। चैतौल त्योहार सब जगह नहीं मनाया जा रहा है, कहाँ मनाया जा रहा है भाई? पिथौरागढ़ में। और ये मनाया जाता है चैत्र मास की अष्टमी को। दूसरा क्वेश्चन ये आ सकता है कि चैतौल त्योहार कब मनाया जाता है? तो चैत्र माह की अष्टमी को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन क्या बन सकता है यार दोस्त आपके लिए, क्यों मनाया जाता है? कोई भी त्योहार हम सेलिब्रेट करते हैं उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होगा, फालतू में हम त्योहार सेलिब्रेट नहीं करते हैं, त्योहार को सेलिब्रेट करने का कोई रीजन होगा, एज you know है ना, आप सभी लोग समझदार है, जानते भी है। इस त्योहार को सेलिब्रेट किया जाता है कुटुंब के कल्याण के लिए, और कुटुंब किसका पर्यायवाची? परिवार का। तो ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है कि निम्न में से कौन सा त्योहार ऐसा है जो कुटुंब के कल्याण हेतु मनाया जाता है, कुटुंब के कल्याण हेतु मनाया जाता है। निम्न में से ऐसा कौन सा त्योहार है जो कुटुंब के कल्याण के लिए मनाया जाता है? तो कुटुंब के कल्याण के लिए सेलिब्रेट किया जाने वाला त्योहार कौन है आपका? चैतौल त्योहार है। सिंपल सा बेसिक सा एक क्वेश्चन है। अब जो ये चैतौल त्योहार है कुटुंब की रक्षा के लिए, कुटुंब के कल्याण के लिए मना रहे, अब पिथौरागढ़ में मना रहे, तो पिथौरागढ़ में भी ऑल ओवर पिथौरागढ़ में ये सेलिब्रेट नहीं होता होगा यार, स्पेशल जगह पे होता है। और जब स्पेशल जगह पे होता है, इसमें स्पेशल देवता की, स्पेशल मंदिर में, स्पेशल भगवान की पूजा की जाती है। तो ये ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। और इस त्योहार में, इस त्योहार में, इस त्योहार में देवल समेत भगवान की पूजा की जाती है, देवल समेत भगवान की पूजा की जाती है। बाकी पिथौरागढ़ वाले भाई बहन यार अच्छे से बता पाएंगे इसके बारे में, देवल समेत। मगर हाँ भाई, ये क्वेश्चन आएगा, देवल समेत आ, की पूजा किस में की जाती है? तो देवल समेत की पूजा की जाती है चैतौल त्योहार में। और ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है भाई, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि देवल समेत मंदिर का है। ये क्वेश्चन भी मैंने किताबों में पढ़ा है, देवल समेत मंदिर का है, है ना। थोड़ा बहुत शब्दों में हेर फेर हो सकती है, इतना डिफरेंट नहीं होगा, ठीक है। तो देवल समेत मंदिर का है, तो क्वेश्चन आएगा तो देवल समेत मंदिर आप क्या करेंगे? पिथौरागढ़ करेंगे। आज हम उत्तराखंड के त्योहार संस्कृति में पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से आपको ये त्योहार पढ़ाया जा रहा है। उम्मीद करता हूं आप इन त्योहारों को याद भी करोगे। अब देखो, जैसे ये कलाई है, मैं बोल रहा हूं दोस्त, देसी बच्चों को, देसी क्या यार गढ़वाल के बच्चों को भी नॉर्मली भी पूछ लिया जाए कि कलाई क्या है, जिसने पढ़ा होगा उत्तराखंड में त्योहार है कलाई, तो वो कलाई ये सोचेगा घड़ी बांधने वाला जगह कलाई। क्वेश्चन नॉर्मली आ जाएगा कलाई क्या है, what is kalai in Uttarakhand culture. तब तब क्या करोगे? तो कलाई क्या है? कलाई एक त्योहार है। पहला फैक्ट तो यही क्वेश्चन आ जाएगा। नॉर्मल चीज, अंदर की चीज है, बात की बात है, अंदर की चीज है, तब पढ़ लेना। क्वेश्चन इतना आ जाएगा भाई कलाई क्या है, तो फिर क्या बोलेंगे आप? कलाई एक प्रकार का त्योहार है। और कलाई त्योहार हमारे यहाँ सेलिब्रेट नहीं किया जाता, कलाई त्योहार कुमाऊं में सेलिब्रेट किया जाता है, कुमाऊं में मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है कुमाऊं में? एग्जैक्ट इसकी जगह दिखी नहीं है किताबों में। बट हाँ, अभी मैंने आपको बताया था कि सर कोई भी त्योहार मनाया जाता है उसका एक रीजन होता है, विदाउट रीजन कुछ चीज नहीं है यार। मैं इस रात को बेफालतू कैमरे के सामने अंधेरे कमरे में चिल्ला रहा हूं, इसके पीछे भी रीजन है। मुझे यूट्यूब पे uksssc का जो भी सिलेबस है वो पूर्ण रूप से कंप्लीट करके अपलोड करना है, दैट्स इट। आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसका भी कोई रीजन होगा कि आप लेटे लेटे रजाई के अंदर मोबाइल चला रहे थे तो आपने सोचा व्हाट्सएप में कोई ऑनलाइन नहीं है, इंस्टाग्राम रील्स देख देख के आप बोर हो गए, थोड़ा यूट्यूब में चले जाते हैं और यूट्यूब में तुम्हें मेरा थंबनेल दिख गया होगा, आपने प्ले कर दिया। कुछ बच्चे नोट्स बनाने के लिए पर्टिकुलरली जानबूझ के पढ़ रहे होंगे। हर चीज का एक रीजन होता है, विदाउट रीजन कोई चीज नहीं है भाई, हर चीज का एक रीजन है, ठीक है। तो ऐसे ही क्यों तो ये मनाया जाता है फसल काटने के उपलक्ष्य में। तो क्वेश्चन आ सकता है मेरे भाई कि कलाई क्या है? तो कलाई एक प्रकार का कुमाऊं में सेलिब्रेट करने वाला त्योहार है या कुमाऊं में मनाए जाने वाला एक त्योहार है। और जो ये कलाई त्योहार है कुमाऊं में फसल काटने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। जब भी वो लोग फसल उसल, अ, काटते होंगे, धान गेहूं जो जो भी वो उगाते होंगे, और जब इस फसल कटाई करते होंगे तो फसल कटाई के उपलक्ष्य में इस त्योहार को सेलिब्रेट करते होंगे कि भाई आज हमारी फसल कट गई है, आज हमारी टेंशन कम हो गई है, जो हमारी जिम्मेदारी थी वो निपट गई है, है ना। जैसे धान बोते हैं, फिर उसकी केयर करो, रक्षा करो, जुगाली करो, है ना, और उसके बाद काटो, फिर धान जब फिनिश हो गया तो मीन्स हाँ भाई चिल, तो तब मनाते हैं। अगला है भिरोली। भिरोली त्योहार मेनली जौनसार क्षेत्र में मनाया जाता है। भिरोली त्योहार मेनली जौनसार क्षेत्र में मनाया जाता है। और फिर वही बात यार, कोई भी त्योहार मनाया जा रहा है तो क्यों, कुछ भी काम हो रहा है तो क्यों, है ना, आप पढ़ रहे हैं तो क्यों, आपको नौकरी चाहिए, है ना, तो क्यों मनाया जाता है? तो ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, संतान के कल्याण हेतु मनाया जाता है। ये त्योहार क्यों मनाया जाता है? संतान के कल्याण हेतु। तो क्वेश्चन आ सकता है मेरे भाई, निम्न में से कौन सा ऐसा त्योहार है जो संतान के कल्याण के लिए मनाया जाता है? तो संतान के कल्याण के लिए मनाया जाने वाला त्योहार इस विरोली त्योहार। ये वाला क्वेश्चन भी आप याद कर सकते हैं। और उम्मीद करता हूं आप समझदार बच्चे हैं और आप समझदारी से इस क्वेश्चन को याद भी करोगे, मुझे आप पे भरोसा है। आगे बढ़ते हैं, आगे है नुनाई त्योहार।
नुनाई त्योहार भी कुछ नहीं है। हाँ, नुनाई त्योहार में क्या क्वेश्चन आ सकता है कि उत्तराखंड में कौन सी जनजाति से सेलिब्रेट करती है, तो अगेन इसका आंसर होगा जौनसारी जनजाति इस त्योहार को सेलिब्रेट करती है। जौनसारी जनजाति इस त्योहार को मुख्य रूप से सेलिब्रेट करती है। और नुनाई त्योहार कब मनाया जाता है, तो नुनाई त्योहार भी श्रावण मास में मनाया जाता है। आजकल आप देख रहे हैं कि कथन वाले क्वेश्चन आ रहे हैं। और क्वेश्चन आ गया नुनाई त्योहार के बारे में निम्न में से सच है कि जौनसारी जनजाति मनाती है, श्रावण मास में मनाती है, दोनों सत्य है दोनों असत्य है, ऐसे क्वेश्चन बनेंगे। एंड द लास्ट फैक्ट, नुनाई ना एक मेला भी है, तो क्वेश्चन आएगा नुनाई मेला कहाँ लगता है, तो जौनसारी जनजाति कहाँ रहती है भाई, देहरादून में रहती है। तो नुनाई मेले का आंसर भी क्या हो जाता है, देहरादून हो जाता है। नुनाई मेले का आंसर भी क्या हो जाता है, देहरादून हो जाता है। ठीक है, तो आज हमने एक छोटी सी क्लास में उत्तराखंड के कल्चर से संबंधित एक बहुत अच्छा टॉपिक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने की कोशिश करी है, जो थे उत्तराखंड के त्योहार। उत्तराखंड के त्योहार कंप्लीट हो जाएंगे हमारे, तो उत्तराखंड के त्योहारों का बड़ा भाई है उत्तराखंड के मेले। तो उसके बाद हम पढ़ने की कोशिश करेंगे उत्तराखंड के मेले। अभी उत्तराखंड के मंदिर, मतलब अभी उत्तराखंड का कल्चर बहुत ब्रॉड है, अभी तो ये पढ़ना है। उत्तराखंड में नापतोल प्रणाली पढ़ना है, जहां पे पाथा, दूण, किलो, माणा, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं ना, वो भी पढ़ना है। अभी उत्तराखंड में महिलाओं द्वारा पहनावा तो पढ़ा ही नहीं है कि नहीं है। तो उत्तराखंड का कल्चर अभी काफी लेंथी होने वाला है और उत्तराखंड का कल्चर काफी दिनों से चल भी रहा है। उम्मीद करता हूं जो मैं पढ़ा रहा हूं आप उसे लिख रहे हैं और जो आप लिख रहे हैं आप उसे याद कर रहे हैं, ऐसे मुझे आपसे उम्मीद है। मैं आपको uksssc का जितना भी सिलेबस है मैं उसको पूरे यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट डालने का पूर्ण रूप से प्रयासरत हूं और मैं भरोसा रखो मैं डालूंगा भी। अब तो एक दिन में आपको तीन वीडियो मिल रही है यार, अब मैं क्या करूं। और संडे के दिन आपको करंट अफेयर और रीजनिंग मिलेगी, तो इससे ज़्यादा तो नहीं हो सकता ना। इससे पहले सिंगल सिंगल वीडियो इसलिए मिल रही थी मेरे दोस्तों क्योंकि मेरे पास बोर्ड नहीं था यार। अभी अपना बोर्ड है यार, तो मैं तीन वीडियो डाल तो रहा हूँ ना, आपके तीन वीडियो को नोट करके याद भी कर रहे हैं। अगर आपको डाटा अच्छा लग रहा है, अगर आपको पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है, तो प्लीज़ थोड़ा एक दो लोगों को शेयर कर दीजिएगा। बाकी कोई कमी होगी, कोई सजेशन होगा तो आप बेझिझक दे सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।